नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बच्चों आप अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई मन लगाकर कर रहे होंगे। तो आइए बच्चों, हम आज का नया पाठ शुरू करें। हमारा नया पाठ है कक्षा आठ का विषय नागरिक शास्त्र। पाठ का नंबर है आठ, पाठ का नाम है हाशियाईकरण से निपटना। बच्चों, आपने पिछले अध्याय में हाशियाईकरण के बारे में समझा, तो बच्चों इसी समझ को हम आगे बढ़ाते हैं और आपको कुछ नई बातें बताते हैं। तो बच्चों, इस पाठ में हम सबसे पहले पढ़ेंगे आदिवासी, दलित, मुसलमान, औरतें एवं अन्य हाशियाई समूहों के बारे में। और इन हाशियाई समूह के पढ़ने के बाद हम बात करेंगे असमानता से निपटने के लिए इन्होंने क्या-क्या तरीके अपनाए। उसके बाद हम जानेंगे अपने संघर्षों के दौरान संविधान का सहारा इन्होंने किस तरह से लिया। तो हाशियाई समूह के इन बातों को जानने के बाद अंतिम में हम देखेंगे विभिन्न समूहों को निरंतर शोषण से बचाने के लिए अधिकारों को कानून की शक्ल कैसे दी जाती है। तो बच्चों आइए हम अपना पाठ शुरू करें। तो शुरू करते हैं। बच्चों, संविधान में ऐसे कई सिद्धांत सूत्रबद्ध किए गए हैं जो हमारे समाज और राज्य व्यवस्था को लोकतांत्रिक बनाते हैं। इन सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों के जरिए परिभाषित किया गया है। यह हमारे संविधान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ये अधिकार सभी भारतीयों को समान रूप से उपलब्ध होते हैं। जहाँ तक हाशियाई तबकों की बात है, उन्होंने इन अधिकारों को दो तरह इस्तेमाल किया है। पहला, अपने मौलिक अधिकारों पर जोर देकर उन्होंने सरकार को अपने साथ हुए अन्याय पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया है। दूसरा, उन्होंने इस बात के लिए दबाव डाला है कि सरकार इन कानूनों को लागू करे। कई बार हाशियाई तबकों के संघर्षों की वजह से ही सरकार को मौलिक अधिकारों की भावना के अनुरूप नए कानून बनाने पड़े हैं। आइए बच्चों, अब मैं आपको संविधान के अनुच्छेद 17 व अनुच्छेद 15 के बारे में बताती हूँ। बच्चों, संविधान के अनुच्छेद 17 के अनुसार अस्पृश्यता या छुआछूत का उन्मूलन किया जा चुका है। इसका मतलब ये है कि अब कोई भी व्यक्ति दलितों को पढ़ने, मंदिरों में जाने और सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से नहीं रोक सकता। इसका मतलब ये भी है कि छुआछूत गलत है और लोकतांत्रिक सरकार इस तरह के आचरण को बर्दाश्त नहीं करेगी। लिहाजा अब अस्पृश्यता एक दंडनीय अपराध है।
बच्चों, संविधान के अनुच्छेद 15 में भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। समानता के अधिकारों का हनन होने पर दलित इस प्रावधान का सहारा लेते हैं। बच्चों, दलित शब्द का मतलब क्या होता है? दलित शब्द का मतलब होता है दबा कुचला। दलित समूह ने ये शब्द जाति व्यवस्था के तहत अपने साथ सदियों से होते आ रहे भेदभाव को रेखांकित करने के लिए खुद चुना है। बच्चों, यदि दलितों को लगता है कि कोई व्यक्ति या समुदाय या सरकार उनके साथ सही बर्ताव नहीं कर रही है तो वे मौलिक अधिकारों का सहारा ले सकते हैं। बच्चों, इसी तरह से हमारा दूसरा हाशियाई समूह मुसलमानों तथा अन्य अल्पसंख्यक समुदायों ने भी संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों का सहारा लिया है। उन्होंने धर्म और सांस्कृतिक व शैक्षणिक अधिकारों की स्वतंत्रता के अधिकार पर जोर दिया है। जहाँ तक सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकारों का प्रश्न है, मुसलमान और पारसी आदि सांस्कृतिक धार्मिक समूहों को अपनी संस्कृति की सुरक्षा का अधिकार मिला हुआ है। इसी तरह विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक अधिकारों की व्यवस्था करके संविधान ने ऐसे समूहों को सांस्कृतिक न्याय देने का प्रयास किया है। इसका उद्देश्य क्या है बच्चों? इसका उद्देश्य ये है कि इन समूहों की संस्कृति पर ना तो बहुसंख्यक समुदाय की संस्कृति का वर्चस्व हो और ना ही वे नष्ट हो। तो बच्चों, हाशियाई तबकों के लिए कौन-कौन से कानून बने, अब इनके बारे में जानकारी देती हूँ। सरकार अपने नागरिकों की रक्षा के लिए कानून बनाती है, लेकिन सरकार केवल इसी तरह कार्यवाही नहीं करती। हमारे देश में हाशियाई तबकों के लिए खास कानून और नीतियाँ बनाई गई हैं। बहुत सी नीतियाँ या योजनाएँ किसी समिति की सिफारिशों या सर्वेक्षण आदि के नतीजों पर आधारित होती हैं। सरकार इस तरह की नीतियों को प्रोत्साहन देती है ताकि खास तबकों को सही अवसर उपलब्ध कराए जा सके। बच्चों, सामाजिक न्याय के बारे में मैं आपको समझाती हूँ। सामाजिक न्याय को कैसे प्रोत्साहन दिया गया? संविधान को लागू करने के लिए राज्य और केंद्र सरकारें जनजातीय आबादी वाले या भारी दलित आबादी वाले इलाकों में विशेष प्रकार की योजनाएँ लागू करती है। उदाहरण के लिए कई स्थानों पर दलितों और आदिवासियों को सरकार की ओर से मुफ्त या रियायती दरों पर छात्रावास की सुविधा उपलब्ध कराई गई है ताकि वे शिक्षा संबंधी सुविधाएँ हासिल कर सकें। कुछ ज़रूरी सुविधाएँ मुहैया कराने के अलावा सरकार कानूनों का भी इस्तेमाल करती है ताकि व्यवस्था में निहित असमानता को ख़त्म करने के लिए ठोस कदम उठाए जा सके। बच्चों, आपने आरक्षण के बारे में तो सुना होगा।
आरक्षण की व्यवस्था इसी तरह का एक महत्वपूर्ण कानून व नीति है। ये महत्वपूर्ण होने के साथ बेहद विवादास्पद भी है। शिक्षा संस्थानों और सरकारी नौकरियों में दलित व आदिवासियों के लिए सीटों के आरक्षण का कानून एक महत्वपूर्ण तर्क पर आधारित है। इसके पीछे समझ ये है कि हमारे जैसे समाज में जहाँ कुछ तबकों को सदियों तक पढ़ने, लिखने और नई निपुणताएँ हासिल करने के अवसरों से वंचित रखा गया है, वहाँ लोकतांत्रिक सरकार को इन तबकों की सहायता के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए। आरक्षण की नीति किस तरह काम करती है बच्चों? देश भर की सभी राज्य सरकारों के पास अनुसूचित जातियों या दलितों, अनुसूचित जनजातियों और पिछड़ी व अति पिछड़ी जातियों की अपनी अपनी सूचियाँ हैं। इसी तरह की एक सूची केंद्र सरकार के पास भी होती है, जो विद्यार्थी शैक्षणिक संस्थानों में दाखिले के लिए या जो उम्मीदवार सरकारी नौकरियों के लिए आवेदन देते हैं, उन्हें जाति और जनजाति प्रमाण पत्र के रूप में अपनी जाति या जनजाति का सबूत देना होता है। अगर कोई खास दलित जाति या जनजाति सरकारी सूची में है तो उस जाति या जनजाति का उम्मीदवार आरक्षण का लाभ उठा सकता है। बच्चों, कॉलेजों, खासतौर पे मेडिकल कॉलेजों जैसे पेशेवर संस्थानों में दाखिले के लिए सरकार ने कट ऑफ या न्यूनतम अंक सीमा तय की हुई है। इसका मतलब ये है कि इन संस्थानों में सभी दलित और आदिवासी उम्मीदवार दाखिला नहीं पा सकते। इनमें उन्हीं दलित और आदिवासी विद्यार्थियों को दाखिला मिल सकता है जिन्होंने परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन किया है और न्यूनतम अंक सीमा से ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं। सरकार इन विद्यार्थियों को विशेष छात्रवृत्ति भी देती है। बच्चों, आपने कुछ योजनाओं के बारे में तो अपने विद्यालय में सुना ही होगा, जैसे विद्यार्थियों के लिए वजीफे की व्यवस्था, जिसे हम अंग्रेजी में स्कॉलरशिप भी कहते हैं। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, इन सभी के लिए विद्यालय में वजीफे आते हैं। और बच्चों, आपने सुना होगा कि सरकारी स्कूलों में लड़कियों के लिए विशेष योजनाएँ हैं। अगर आप देखो तो उनकी जो फीस है लड़कियों की, वे लड़कों के मुकाबले कम है। वहीं बच्चों, पंजाब और केरला ऐसे दो राज्य हैं जिन्होंने लड़कियों के लिए मुख्यतः पीएचडी डिग्री तक शिक्षा मुफ्त कर दी है। तो बच्चों, ये सब योजनाएँ हमारी सरकार इन्हीं हाशियाई समूहों के लिए शुरू करती है। आओ बच्चों, हम आगे बढ़े। बच्चों, दलितों और आदिवासियों के अधिकारों की रक्षा के बारे में जानें। हाशियाई समुदायों को भेदभाव और शोषण से बचाने के लिए नीतियों के अलावा हमारे देश में कई कानून भी बनाए गए हैं। आइए यहाँ एक सच्ची घटना पर आधारित इस केस स्टडी को जानें हम और अपनी रक्षा के लिए दलित इन कानूनों को किस तरह इस्तेमाल करते हैं, साथ में ये भी जानें।
बच्चों, ये कहानी है जकमालगुर गांव के लोगों की। एक बड़े त्योहार की तैयारी में सभी लोग जुटे हुए थे। यहाँ हर पाँच साल में एक स्थानीय देवता की पूजा की जाती है। पाँच दिन चलने वाले इस उत्सव के आसपास के 20 गांवों के पुजारी इकट्ठे होते हैं। इस कार्यक्रम की शुरुआत में दलित समुदाय का एक व्यक्ति सारे पुजारियों के पैर धोता है और धोवन के इस पानी से नहाता है। उन्हें कभी मंदिर में दाखिल नहीं होने दिया गया, लेकिन इस रस्म को उनके लिए एक भारी सम्मान के रूप में देखा जाता था। इस बार रत्नम की बारी थी। रत्नम 20 साल का था और पास के ही एक कॉलेज में इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था। उसने इस रस्म को निभाने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि वे इस संस्कार में विश्वास नहीं करता और उसके पुरखों को दलित होने के कारण ऐसा करने के लिए मजबूर किया जाता था। रत्नम के इनकार से न केवल गांव की ताकतवर जातियां बल्कि उसके अपने समुदाय के कई परिवार भी खफा थे। ऊंची जातियों के लोगों को ये देखकर हैरानी थी कि कच्ची उम्र का एक नौजवान उनका हुक्म मानने से इनकार कर रहा है। उनको लगता था कि रत्नम की पढ़ाई लिखाई ने उसे बिगाड़ दिया है और अब वे खुद को उनके बराबर मानने लगा है। रत्नम की जाति के लोग भी ऊंची जाति वालों के गुस्से की आशंका से डरे हुए थे। उनमें से बहुत सारे स्वर्णों के खेत खलिहानों में दिहाड़ी मजदूर थे। ऊंची जातियों ने यह भी ऐलान कर दिया कि अगर दलित नहीं झुकेंगे तो उन्हें स्थानीय देवता का अभिशाप लगेगा। रत्नम की दलील ये थी कि चूंकि आज तक एक भी दलित मंदिर के भीतर नहीं गया है, इसीलिए देवता के उन पर गुस्सा होने का सवाल ही नहीं उठता। बच्चों, ताकतवर जातियों ने रत्नम को सबक सिखाने की ठान ली। उन्होंने उसके समुदाय को हुक्म दिया कि वे रत्नम और उसके परिवार का बहिष्कार कर दें। सभी को ये आदेश दिया गया कि कोई भी उसके परिवार से किसी तरह का संपर्क नहीं रखेगा। बच्चों, फिर एक रात को अचानक कुछ लोगों ने आकर रत्नम की झोंपड़ी में आग लगा दी। रत्नम किसी तरह अपनी माँ के साथ जिंदा भाग निकला। उसने अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत स्थानीय थाने में मामला दर्ज कराया। बाकी दलित परिवार तब भी उसके समर्थन में आगे नहीं आए। वे डरे हुए थे। उन्हें लगा कि अगर वे अपना मुंह खोलेंगे तो उनकी हालत भी रत्नम जैसी ही बना दी जाएगी। स्थानीय मीडिया ने इस घटना पर काफ़ी ध्यान दिया। बहुत सारे पत्रकारों ने गांव का दौरा किया। रत्नम को उन्होंने दलित प्रतिरोधी के प्रतीक के रूप में पेश किया। अंततः विवादास्पद रस्म तो खत्म कर दी गई, लेकिन उसके परिवार को गांव छोड़कर जाना पड़ा क्योंकि गांव की ऊंची जातियों ने उसका बहिष्कार कर दिया। तो बच्चों, ये थी रत्नम की कहानी। बच्चों, इस कहानी में आपने एक अधिनियम के बारे में सुना, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी।
अब मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। रत्नम ने अपने गांव में ऊंची जातियों द्वारा किए जा रहे भेदभाव और हिंसा का विरोध करने के लिए इस कानून का सहारा लिया और इसके तहत शिकायत दर्ज कराई। बच्चों, ये कानून उन्नीस सौ नवासी में दलितों तथा अन्य समुदायों की मांग के जवाब में बनाया गया था। उस समय सरकार पर इस बात के लिए भारी दबाव पड़ रहा था कि वे दलितों और आदिवासियों के साथ रोज़मर्रा होने वाले दुर्व्यवहार और अपमान पर रोक लगाने के लिए ठोस कार्रवाई करें। लेकिन 70 के दशक के आखिर और 80 के दशक में ये समस्या हिंसक रूप लेने लग गई थी। इस दौरान दक्षिण भारत के कई हिस्सों में अपने हकों का दावा करने वाले बहुत सारे आग्रही दलित संगठन सामने आए और उन्होंने अपने हकों के लिए पुरजोर आवाज़ उठाई। वे तथाकथित जातीय दायित्वों का निर्वाह करने को तैयार नहीं थे और समानता का अधिकार चाहते थे। रत्नम की तरह उन्होंने भी दलितों का अपमान व शोषण करने वाली परंपराओं को मानने से इनकार कर दिया। इसकी वजह से ऊंची जातियों के लोगों को उनके साथ खुलेआम हिंसा पर उतारू हो गए थे। सरकार को इस बात का एहसास कराने के लिए दलित संगठनों ने व्यापक अभियान चलाए कि छुआछूत अभी भी जारी है। उन्होंने इस बात के लिए दबाव बनाया कि नए कानूनों में दलितों के साथ होने वाली विभिन्न प्रकार की हिंसा की सूची बनाई जाए। इस तरह के अपराध करने वालों के लिए सख्त सज़ा का प्रावधान किया जाए। तो बच्चों, देखा आपने इस कानून का कितना लाभ हुआ अनुसूचित जाति व जनजाति के लोगों को। बच्चों, इसी प्रकार 1970 और 1980 के दशक में आदिवासियों ने भी खुद को बड़े पैमाने पर संगठित किया। अपनी ज़मीन व संसाधन को हासिल करने के लिए भी आंदोलन चलाए। इन आदिवासियों को भी ताकतवर सामाजिक गुटों का गुस्सा झेलना पड़ा और उनके साथ भी जमकर हिंसा हुई। यही वजह है कि इस कानून में अपराधों की एक बहुत लंबी सूची दी गई है। इनमें से कई अपराध तो इतने भयानक हैं कि उनके बारे में सोचकर ही दिल दहल जाता है। इस कानून में कई स्तर के अपराधों के बीच फ़र्क किया गया है। पहला, इसमें शारीरिक रूप से खौफनाक और नैतिक रूप से निंदनीय अपमानों के स्वरूप की सूची दी गई है। इसका मकसद ऐसे लोगों को सज़ा दिलाना है जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के किसी व्यक्ति को कोई अखाद्य व गंदा पदार्थ पीने या खाने के लिए विवश करते हैं। दूसरा, अनुसूचित जाति या जनजाति के किसी व्यक्ति को नंगा करते हैं या उसे नंगा घुमाते हैं या उसके चेहरे अथवा देह पर रंग लगाते हैं या कोई और ऐसा कृत्य करते हैं जो मानवीय प्रतिष्ठा के अनुरूप नहीं है।
दूसरा बच्चों, इसमें ऐसे कृत्यों की सूची भी है जिनके ज़रिए दलितों और आदिवासियों को उनके साधारण संसाधनों से वंचित किया जाता है या उनसे गुलामों की तरह काम करवाया जाता है। फलस्वरूप इस कानून में प्रावधान किया गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के किसी व्यक्ति के नाम पर आवंटित की गई या उसके स्वामित्व वाली ज़मीन पर कब्जा करता है या खेती करता है या उसे अपने नाम पर स्थानांतरित करवा लेता है तो उसे सज़ा दी जाएगी। एक और स्तर पर यह कानून इस बात को मान्यता देता है कि दलित एवं आदिवासी महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराध एक खास तरह के अपराध है, इसीलिए ऐसे लोगों को दंडित करने की व्यवस्था की गई है। अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति की किसी महिला को अपमानित करने के लिए उस पर हमला करते हैं या उसके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं। तो बच्चों, ये थे वे अपराध जो अनुसूचित जाति व जनजाति के लोगों के साथ हो रहे थे। इन्हीं से बचने के लिए इस कानून का निर्माण किया गया। बच्चों, मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा।
हाथ से मैला उठाने का कलंक।
बच्चों, बहुत सारे लोग झाड़ू, टिन और टोकरियों के सहारे पशुओं व इंसानों के मलमूत्र को ठिकाने लगाते हैं। वे बिना पानी वाले शौचालय से गंदगी उठाकर दूर के स्थान पर फेंक कर आते हैं।
हाथ से मैला उठाने।
वाली पीढ़ी दर पीढ़ी यही काम करते हैं। ये काम आमतौर दलित औरतें और लड़कियों के हिस्से में आता है। आंध्र प्रदेश में सक्रिय सफ़ाई कर्मचारी आंदोलन के अनुसार
पूरे देश में दलित समुदाय के लगभग एक लाख लोग ये काम कर रहे हैं।
सिर पर ढोने वाले बेहद अमानवीय स्थितियों में काम करते हैं।
मैला।
इस काम के कारण उनके स्वास्थ्य को गंभीर खतरा बना रहता है। वे लगातार ऐसे संक्रमण के खतरे में रहते हैं जिससे उनकी आँखें, त्वचा, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र पर असर पड़ सकता है। इस काम के लिए उन्हें बहुत मामूली वेतन मिलता है,
नगर पालिकाओं में काम करने वालों को रोज़ाना दो सौ रुपये मिलते हैं।
जबकि निजी घरों में काम करने वालों को इससे भी कम पैसा मिलता है। बच्चों, भारतीय संविधान में अस्पृश्यता की प्रथा को ख़त्म किया जा चुका है, फिर भी हाथ से उठाने वालों को कई जगह अछूत माना जाता है।
मैला।
गुजरात में भंगी, आंध्र प्रदेश के पाखी और तमिलनाडु के सिकलियार इसी श्रेणी में आते हैं। आमतौर पर उन्हें गाँव के किनारे अलग टीले में रहना पड़ता है। उन्हें मंदिर, सार्वजनिक जल सुविधाओं आदि के पास फटकने भी नहीं दिया जाता है। उन्नीस में सरकार ने employment of manual scavengers and construction of dry latrines act उन्नीस पारित किया था। ये कानून सिर पर मैल उठाने वालों को काम पर रखने और सूखे शौचालयों के निर्माण पर पाबंदी लगाता है। 2003 में सफाई कर्मचारी आंदोलन तथा 13 अन्य संगठनों व व्यक्तियों ने सर्वोच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की थी। याचिका दायर करने वालों का कहना था कि सिर पर मैल ढोने की प्रथा न केवल आज भी चल रही है, बल्कि रेलवे जैसे सरकारी उपक्रमों में भी बड़े पैमाने पर प्रचलित है। याचिकाकर्ताओं ने अपने मौलिक अधिकारों को लागू करवाने का आग्रह किया। न्यायालय ने केंद्र व राज्य सरकार के प्रत्येक विभाग को आदेश दिया कि वे छह माह के भीतर इस बात की सच्चाई का पता लगाएँ। अगर सिर पर मैल ढोने की प्रथा अभी भी प्रचलन में पाई जाती है तो संबंधित सरकारी विभाग को ऐसे लोगों की मुक्ति और पुनर्वास के लिए एक समयबद्ध कार्यक्रम तैयार करना चाहिए। बच्चों, आप इस चित्र को देखो। इस चित्र में आपको हाथ से मैला उठाती एक सफाई मजदूर दिख रही है। दूसरे चित्र में देखो बच्चों, सफाई कर्मचारी आंदोलन के जो कार्यकर्ता थे वे सूखे शौचालय को गिरा रहे हैं। तो इस कानून से कम से कम इन लोगों को हाथ से मैल उठाने का जो कलंक था उससे मुक्ति मिल गई। आओ बच्चों, अब मैं आपको आदिवासियों की मांगें और उन्नीस सौ नवासी का अधिनियम बताती हूँ। उन्नीस सौ नवासी का अधिनियम एक और वजह से महत्वपूर्ण है। आदिवासी कार्यकर्ता अपनी परंपरागत ज़मीन पर अपने कब्जे की बहाली के लिए इस कानून का सहारा लेते हैं। अपनी ज़मीन छुड़ाने और जबरन विस्थापन से आदिवासियों को भारी परेशानी होती है। कार्यकर्ताओं का कहना है कि जिन लोगों ने आदिवासियों की ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्जा कर लिया है, उन्हें इस कानून के तहत सज़ा दी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि कानून भी जनजातीय समुदाय को केवल वही लाभ देता है जिनका संविधान में आश्वासन दिया गया है। उनका कहना है कि संवैधानिक रूप से आदिवासियों की ज़मीन को किसी गैर आदिवासी व्यक्ति को नहीं बेचा जा सकता। जहां ऐसा हुआ है वहां संविधान की गरिमा बनाए रखने के लिए उन्हें उनकी ज़मीन वापस मिलनी चाहिए। बच्चों, आदिवासी कार्यकर्ता सी के जानू का आरोप है कि आदिवासियों के संवैधानिक कानून का उल्लंघन करने वालों में विभिन्न प्रदेशों की सरकारें भी पीछे नहीं हैं। ये सरकारें हैं जो लकड़ी व्यापार, पेपर मिल आदि के नाम पर गैर आदिवासी घुसपैठियों को जनजातीय ज़मीन का दोहन करने और आदिवासियों को उनके परंपरागत जंगलों से उजाड़ने की छूट देती है। बच्चों, आपने देखा होगा कई सारे प्रदेश की सरकारें इस तरह के व्यापार में आदिवासियों के साथ भेदभाव करती है। बच्चों, इसके अलावा जंगलों को आरक्षित या अभयारण्य घोषित करके भी लोगों को वहां से बेदखल किया जा रहा है।
सुश्री जानू का ये भी कहना है कि जो आदिवासी पहले ही बेदखल हो चुके हैं, जो अब वापस नहीं लौट सकते, उन्हें भी मुआवजा दिया जाना चाहिए। इसका मतलब ये है कि सरकार ऐसी योजनाएँ बनाए जिनके सहारे वे नए स्थानों पर रह सके और उन्हें वहाँ पर काम भी मिले। जब सरकार आदिवासियों से छीनी गई ज़मीन पर औद्योगिक या अन्य परियोजनाओं के निर्माण के लिए बेहिसाब पैसा खर्च कर सकती है, तो क्या इन विस्थापितों को पुनर्वास देने के लिए मामूली सा खर्चा और नहीं कर सकती? तो बच्चों, देखा आपने, आदिवासी हो या अनुसूचित जनजाति के लोग हो, सभी को उन्नीस सौ नवासी के अधिनियम से कितनी राहत मिली है। बच्चों, इस चित्र को देखो। इस चित्र में आपको ये दो व्यक्ति पेड़ काटते हुए दिखाई दे रहे हैं और उनके पीछे एक सरकारी कर्मचारी उन्हें देख रहा है। केंद्र सरकार ने हाल ही में अनुसूचित जनजाति एवं अन्य परंपरागत वनवासी अधिनियम 206 पारित किया है। इस कानून की प्रस्तावना में कहा गया है कि ये कानून जमीन और संसाधनों पर वन्य समुदाय के अधिकारों को मान्यता न देने के कारण उनके साथ हुए ऐतिहासिक अन्याय को दूर करने के लिए पारित किया गया है। इस कानून में वन समुदाय को घर के आसपास ज़मीन, खेत और चराई योग्य ज़मीन और गैर लकड़ी वन उत्पादों पर उनके अधिकारों को मान्यता दी गई है। तो बच्चों, इस अधिनियम 2006 के अंतर्गत भी अनुसूचित जनजाति के लोगों को राहत मिली है। वे अपने जंगलों के आसपास ही रह सकते हैं, उन्हें उसे छोड़कर कहीं दूर जाकर पुनर्वसन करने की ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों, इन्हीं कानूनों के सहारे हाशियाई समूह ने अपने संघर्षों के दौरान संविधान का सहारा लिया और अपने आप को शोषण से बचाने के लिए इन्हीं अधिकारों को कानूनों की शक्ल दिलवाई। तो बच्चों, आइए अब हम करते हैं प्रश्न उत्तर। तो बच्चों, पहला प्रश्न, हाशियाई तबकों ने मौलिक अधिकारों को किन दो रूप में इस्तेमाल किया है? उत्तर है, पहला, मौलिक अधिकारों पर जोर देकर उन्होंने सरकार को अपने साथ हुए अन्याय पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया है। दूसरा, उन्होंने इस बात के लिए दबाव डाला है कि सरकार इन कानूनों को लागू करे। कई बार हाशियाई तबकों के संघर्षों की वजह से ही सरकार को मौलिक अधिकारों की भावना के अनुरूप नए कानून बनाने पड़े हैं। अगला प्रश्न, बच्चों, संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता या छुआछूत के उन्मूलन के लिए वर्णन किया गया है? उत्तर है संविधान के अनुच्छेद 17 और अनुच्छेद 15 में। अगला प्रश्न, बच्चों, अस्पृश्यता क्या है? उत्तर है, अस्पृश्यता एक सामाजिक कुरीति है जिसमें समाज के कुछ वर्गों के साथ छुआछूत या दुर्व्यवहार किया जाता है, जैसे साथ पढ़ना, मंदिरों में जाना और सामाजिक सुविधाओं के इस्तेमाल पर रोक लगाना आदि शामिल है।
बच्चों, अगला प्रश्न, सामाजिक न्याय को प्रोत्साहन करने के लिए सरकार द्वारा कौन-कौन से कदम उठाए गए हैं? उत्तर है, पहला कदम, कई स्थानों पर दलितों और आदिवासियों को सरकार की ओर से मुफ्त या रियायती दरों पर उनकी अच्छी शिक्षा के लिए छात्रावास खोले गए हैं। दूसरा, आरक्षण की व्यवस्था भी इन लोगों तक सामाजिक न्याय देने के उद्देश्य से किया गया है। तीसरा, शिक्षण संस्थानों में और सरकारी नौकरियों में दलितों और आदिवासियों के सीटों की आरक्षण की व्यवस्था की गई है। चौथा, शिक्षण संस्थानों में इन वर्गों के विद्यार्थियों को सरकार विशेष छात्रवृत्ति भी देती है।
तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको ये पाठ समझ आ गया होगा और हाशियाई समूह के बारे में आपको जानकारी प्राप्त हो गई होगी। तो बच्चों, अब हम मिलेंगे अपने नए पाठ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार।